Welcome student, now topic is indicator. अब हम पढ़ेंगे सूचक के बारे में। सो, इंडिकेटर क्या होते हैं बच्चों, जो हमें हेल्प करते हैं डिटरमाइन करने में कि जो हमें सब्सटेंस दिया गया है वो एसिडिक है या बेसिक है, है ना। Substance which help us in determining whether the given substance is acidic और बेसिक, है ना। सूचक आपके वो पदार्थ हैं जो आपको ये जानने में हेल्प करते हैं कि जो आपको पदार्थ दिया गया है वो अम्लीय है या क्षारीय है। कैसे पता लगता है? वो कलर चेंज हो जाता है उनका, ठीक है। इंडिकेटर डालने पे क्या होता है, उस सब्सटेंस का कलर चेंज हो जाएगा, जिससे आपको पता लग जाएगा कि वो एसिडिक है या बेसिक है। जैसे हमने जब टॉपिक पढ़ा था एसिड के में, तो हमने पढ़ा था लिटमस पेपर के बारे में। लिटमस पेपर एक नेचुरल इंडिकेटर है, आपका प्राकृतिक सूचक है, है ना। टर्मेरिक भी आपका प्राकृतिक सूचक है। तो लिटमस पेपर में हमने पढ़ा था कि लिटमस पेपर लाइकेन से ऑब्टेंड होता है, ठीक है। और जो एसिड होता है वो क्या करता है, आपके ब्लू कलर के लिटमस को रेड कलर में बदल देता है। तो ब्लू कलर का लिटमस रेड में बदल रहा है तो हमें पता लग जाएगा कि एसिडिक सब्सटेंस है। और जो बेसिक सब्सटेंस होता है वो आपके रेड कलर के लिटमस को ब्लू में बदल देता है। मतलब रेड दिया गया है और आपने जैसे उसको उसकी ड्रॉप छोड़ी उस पर, है ना, तो उस सब्सटेंस से वो ब्लू कलर में बदल गया, तो आपको पता लग गया कि ये बेसिक सब्सटेंस है, ये क्षारीय है, ठीक है। अगर लिटमस लाल से नीला बदल रहा है तो क्षारीय है, अगर नीले से लाल में बदल रहा है तो अम्लीय है, ठीक है। सो नेचुरल इंडिकेटर्स के बारे में सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं litmus. Litmus paper is most commonly use natural indicator, सबसे ज़्यादा नेचुरल जो प्राकृतिक इंडिकेटर है सूचक, उनमें यूज़ में लिया जाने वाला। और ये लाइकेन से ऑब्टेंड होता है, एक्सट्रैक्ट होता है। Two type of litmus are available in the form of solution, है ना, refer to as litmus solution. ये देखो पेपर, जो आपको लिटमस पेपर के बारे में तो मैंने बताया भी, ये सॉल्यूशन की फॉर्म में भी हमें मिलता है, लिक्विड की फॉर्म में भी मिलेगा। इसको लिटमस सॉल्यूशन बोलते हैं। अगर पेपर की फॉर्म में तो उसको लिटमस पेपर बोलते हैं। Acid turn blue litmus to red and base turn red litmus to blue. देखो ये चीज़ आपको बता ही दी। अब टर्मेरिक की बात करें, हल्दी की बात करें, in acidic and neutral substance the turmeric solution remain yellow in colour. जब आपका एसिडिक और कोई न्यूट्रल सब्सटेंस होगा, यानी अम्लीय और उदासीन सब्सटेंस ना पदार्थ होगा, तो टर्मेरिक अपने ही कलर में रहेगी, यानी येलो कलर में ही रहेगी। लेकिन जैसे ही वो बेस के साथ रिएक्ट करेगी तो उसका कलर रेड कलर का हो जाएगा, ठीक है। उसका कलर कैसा हो जाएगा, रेड। तो आपको पता लग जाएगा कि सब्सटेंस कैसा है, बेसिक है, क्षारीय है। अब चाइना रोज़ की बात करें, है ना, चाइना रोज़ ये जूस होता है obtain from the petal, is use as the natural indicator, ठीक है। ये रोज़ की पत्तियों से आपके मिलता है ये वाला इंडिकेटर, चाइना रोज़ जूस जिसको है ना हिबिस्कस भी बोलते हैं इसको। If acidic substance are added it turn dark pink. ठीक है, मजेंटा कलर का हो जाता है, डार्क पिंक हो जाता है जब एसिडिक सब्सटेंस से ये रिएक्ट करता है। अम्लीय जो आपके पदार्थ होते हैं उनसे इनकी क्रिया होने पे ये डार्क पिंक में मजेंटा कलर में बदल देता है। और while adding basic substance make the juice green, और जब ये क्षारीय पदार्थों से मिलता है, बेसिक सब्सटेंस से मिलता है, तो इसका कलर ग्रीन हो जाता है। तो इस तरह से हमें पता लग जाता है कि सब्सटेंस एसिडिक है या बेसिक है। नाउ नेक्स्ट है आपका other commonly use acid base indicator के, जैसे मिथाइल ऑरेंज। ठीक है, methyl orange red orange colour का होता है एसिड के साथ। जब ये एसिड के साथ हम ना आप पूर करोगे एसिड के अंदर तो ये रेड ऑरेंज कलर का हो जाएगा, मतलब थोड़ा सा रेडिश और थोड़ा सा ऑरेंजिश। ठीक है, प्योर ऑरेंज नहीं होगा, लेकिन जब ये बेस से क्षार से रिएक्ट करेगा तो ये ऑरेंज कलर का हो जाएगा प्योर। तो हमें पता लग जाएगा कौन सा सब्सटेंस एसिड है कौन सा बेस। ठीक है, फिर है फिनोप्थिलिन। जब एसिड से इसकी रिएक्ट कराओगे तो कलर लेस रहेगा, इसका कोई कलर है ना रहेगा नहीं, ट्रांसपेरेंट हो जाएगा ये। और जब बेस से करोगे तो ये पिंक कलर का। ओके, किस तरह का? पिंक कलर का।